Welcome healing pearls 777 family, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। तो जो आज की रीडिंग है, ये रीडिंग है कि लोग आपसे क्यों ट्रिगर हो जाते हैं या उन्हें क्या बात बुरी लगती है, या फिर कौन सी ऐसी चीज़ें हैं, ऐसी बातें हैं आपकी जो कि लोगों को उकसा देती हैं या फिर उनको भड़का देती हैं। तो आज की रीडिंग को स्टार्ट करने से पहले अगर आप पहली बार आए हैं, आपका बहुत बहुत स्वागत है। फिर से वापस आए हैं तो भी आपका बहुत सारा welcome है। आप सभी का स्वागत है आपके ही परिवार में। टाइम स्टैम्प्स आपको हर चीज़ के लिए मिल जाएंगे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। लेकिन इस टॉपिक को मैंने क्यों करना चूज़ किया है आज, नॉर्मली मैं नहीं करती हूँ इस तरह के टॉपिक्स, लेकिन इस टॉपिक को करना मैंने इसलिए ही चूज़ किया है कि आपको पता होना चाहिए कि आपके वो कौन से गुण हैं, आपकी वो कौन सी क्वालिटीज़ हैं जिसके कारण लोग अपने अंदर के गुस्से को बाहर निकालते हैं या भड़क जाते हैं, ट्रिगर हो जाते हैं, या फिर उनको लगता है कि उनको किसी पॉइंट के ऊपर हिट किया गया है। तो आपके कौन से ऐसे गुण हैं, कौन सी ऐसी क्वालिटीज़ हैं, कौन सी ऐसी स्ट्रेंथ हैं, उसके बारे में ही है ये रीडिंग। आपने अभी तक अपने ऑप्शंस नहीं चुने हैं तो प्लीज़ चुन लीजिए और देख लीजिए कि आपको इसमें से कौन सा ऑप्शन देखना है। एक या एक से ज़्यादा ऑप्शन भी देख सकते हैं, गाइडेंस के लिए पूरा वीडियो देख सकते हैं। और अगर इन ऑप्शंस में से चुनने में दिक्कत हो रही हो तो यहाँ पर आपके लिए एक एक कार्ड है। ऑप्शन वन के लिए कार्ड है धर्मा का, ऑप्शन टू के लिए कार्ड है समाधि का, ऑप्शन थ्री के लिए कार्ड है यमस का। और इस रीडिंग में आप आगे बढ़ें उससे पहले जिन लोगों ने भी कल का स्पिरिट गाइड का वीडियो नहीं देखा है जरूर देखिएगा, आपको पसंद आएगा, आपको अच्छा लगेगा। नॉर्मली भी स्पिरिट गाइड के वीडियोस बहुत ही अच्छे होते हैं क्योंकि वो आपको इंस्पायर करने के लिए होते हैं, आपको मोटिवेट करने के लिए होते हैं। लेकिन कल की रीडिंग तो बहुत ही डिफरेंट रही है। और कल की रीडिंग में, कल स्पिरिट गाइड की रीडिंग में जिन लोगों ने भी ऑप्शन वन को चूज़ किया है, मैंने वैसे सभी के लिए प्रेयर की है, लेकिन ऑप्शन वन के लिए मैंने बहुत ही स्पेशल प्रेयर की है रात को। तो मेरी यही उम्मीद है आप लोगों से कि आप अपने जीवन में बहुत कुछ अच्छा आगे करते जाएं, खुश रहें, सेहतमंद रहें और लाइफ में जो भी चीज़ें आपको ट्रिगर करती हैं या फिर जो भी चीज़ें आपको हिट करती हैं, जिस भी पेन से आप गुजर रहे हैं या गुजरे हैं, वो सब आपका हील हो और जीवन में आप बहुत ही ज़्यादा अपनी खुशियों को पा सकें और खुश रह सकें। यही मेरी प्रेयर्स हैं और यही मेरी ब्लेसिंग्स हैं आप सब लोगों के लिए। आप वीडियो को पॉज करके कोई सा भी ऑप्शन चुन लीजिएगा या आप गाइडेंस के लिए पूरा वीडियो भी देख सकते हैं। तो आप अपने ऑप्शंस चुन लीजिए और मैं रीडिंग को स्टार्ट करती हूँ ऑप्शन वन के साथ में। वेलकम ऑप्शन वन, आपका बहुत बहुत स्वागत है आपकी रीडिंग में। तो देखते हैं कि आपकी ऐसी कौन सी बातें हैं जो कि सभी को ट्रिगर कर सकती हैं। ऑप्शन वन की ऐसी कौन सी बातें हैं जो लोगों को ट्रिगर करती हैं। Thank you so very much. आपके लिए <laughs> पहला ही कार्ड है सेवन ऑफ सोर्ड्स का, फोर ऑफ कप्स का, माय गॉड, द हायरोफेंट का।
Bottom of the deck card है यहाँ पे नाइन ऑफ कप्स का। Thank you so very much spirit आपकी गाइडेंस के लिए। ऑप्शन वन की ऐसी कौन सी बातें हैं जो सभी को ट्रिगर करती हैं, लोगों को ट्रिगर करती हैं। Thank you so very much spirit आपकी गाइडेंस के लिए। ये आपके क्लैरिफिकेशन कार्ड्स हैं। ओके, इंटीग्रेशन का कार्ड है, लेटिंग गो का कार्ड है, क्रिएटिविटी का कार्ड है और कार्ड है आपके लिए अवेयरनेस का। और यहाँ पर आपके लिए कार्ड है स्ट्रेस का। बहुत खूबसूरत, होप आपको दिखाई दे रहा हो। तो यहाँ पे आपकी एनर्जी में जो सबसे पहली और बड़ी बात है वो यही है कि आपको क्लियरली ये पता है कि आपको जीवन को कैसे देखना है या लाइफ में किस तरह से आपको कौन सा काम करना है या क्या डिसीजंस लेने हैं या फिर लाइफ में आगे बढ़कर आप क्या पाना चाहते हैं, यानी कि बहुत ही ज़्यादा फोकस्ड इंटेंशन के साथ में आप काम को करते हैं। और जो चीज़ आपके बारे में सबसे पहले ट्रिगर करती है वो यही है कि आप लोगों को कट ऑफ करने में या उनके साथ रिश्ता छोड़ने में या चीज़ें तोड़ने में आप समय नहीं लगाते। आप ऐसी जगह अपने टाइम को वेस्ट नहीं करते हैं जहां पर आपको ये पता चल जाता है कि सामने वाला वर्दी नहीं है, यानी कि सामने वाला इस लायक ही नहीं है कि उसके साथ रिश्ते को रखा जाए। हालांकि जो एनर्जी मैं यहाँ पे महसूस कर पा रही हूँ वो ये कहती हैं कि आप अपनी तरफ से पूरा प्रयास करते हैं, यानी कि ऐसा नहीं है कि पहली बार में ही आप लोगों को कट ऑफ कर देते हैं, लेकिन ये एनर्जीज कुछ लोगों के लिए ही है, यानी कि आप में से कुछ लोग एकदम से ही कट ऑफ कर देते हैं, यानी कि पहली नज़र में अगर आप भाप जाते हैं तो आप कट ऑफ कर देते हैं, और कुछ लोग बैलेंस बनाने की कोशिश करते हैं। लेकिन यहाँ पे जब आप उन लोगों के साथ में अपना पीछा छुड़ा लेते हैं या फिर आप उनके साथ में रिश्ते को ख़त्म कर देते हैं तो वो लोग तड़पते बहुत हैं आपके बारे में सोच के, या फिर आपके लिए कह लीजिए, या फिर इस रिश्ते के या इन सिचुएशंस के ब्रेक होने के बाद में, यानी कि लोग आपकी अटेंशन भी चाहते हैं और आपको दबा कर रखना भी चाहते हैं। कुछ लोग आपके जीवन में ऐसे हो सकते हैं जो कि आपको भ्रम में रखना चाहते हैं, आपको ऐसे सायों में रखना चाहते हैं जिससे कि आपको सच्चाइयों का पता ना चले या फिर लोगों के जो सच्चे रूप हैं या उनका जो सच्चा रूप है वो देख ना पाएं। लेकिन आप बहुत होशियार हैं, इसलिए आपको इसलिए आपको कोई भी मूर्ख नहीं बना सकता, आपको कोई भी आ, कोई भी आपको यहाँ पे आ, कोई भी यहाँ पे आपके साथ खेल नहीं सकता। यानी कि अगर कोई आपके साथ प्लेयर बनने की कोशिश करता है, कोई आपके साथ खेलने की कोशिश करता है, तो आपको एग्जैक्टली पता है कि आपकी सिचुएशन में या आपकी लाइफ में से उसको कैसे निकालना है आपको। आप उन सब चीज़ों से भी लोग आपसे इसलिए भी ट्रिगर होते हैं क्योंकि आपको ये पता है कि खुशियों पे फोकस कैसे करना है, आपको ये पता है कि अपने हायर पर्पस की तरफ कैसे जाना है, आपको ये भी पता है कि लाइफ में एक बैलेंस कैसे क्रिएट करना है। ये सब चीज़ें लोगों को आपकी तरफ आकर्षित भी करती हैं और आपकी सिचुएशन में या आपकी लाइफ में एक जेलेसी भी क्रिएट करती हैं। ये रीडिंग मैं इसलिए ही कर रही हूँ ताकि आप लोगों को ये भी पता हो कि किस तरह की वाइब्रेशंस आपके पास हो सकती हैं, आपके आसपास हो सकती हैं, या फिर किस तरह से लोग आपसे ट्रिगर हो सकते हैं, ताकि भविष्य में आप सावधान रहें। इस तरह के और भी टॉपिक्स आपको देखने को मिलते रहेंगे आने वाले वक्त में।
और अगर आपके पास कोई टॉपिक हो तो प्लीज़ ज़रूर सजेस्ट कीजिएगा, क्योंकि जितने भी टॉपिक्स आप मुझे सजेस्ट करते हैं मैं लिखती जा रही हूँ और मेरी कोशिश रहेगी कि एक के बाद एक मैं उन टॉपिक्स के ऊपर वीडियो बनाती जाऊँ। तो अगर कोई सजेशन है तो उसका welcome है कमेंट बॉक्स में, प्लीज़ ज़रूर लिखिएगा। के बारे में जो सबसे ज़्यादा ट्रिगर करती है लोगों को चीज़ें वो ये है कि आपका जो फोकस है हमेशा ही अपने गोल के ऊपर होता है, लाइफ में कुछ अचीव करने को लेकर होता है। आप चीज़ों को लेकर बैठते नहीं हैं, सिचुएशंस को लेकर बैठते नहीं हैं, आप खुशियों की तरफ जाना चाहते हैं, खुशियों पर आप फोकस करना चाहते हैं। आपकी लाइफ में कितनी भी स्ट्रेस हो या फिर आप कितनी भी स्ट्रेसफुल सिचुएशन में हो, आप अपने जीवन में खुश रहने के कारण ढूंढ लेते हैं। आप अपनी चीज़ों के लिए अवेयर भी रहते हैं या अपनी सिचुएशंस के लिए, अपनी बातों के लिए कि किस तरह से आपको अपनी लाइफ में बैलेंस क्रिएट करना है। ये वो बातें मैं आपको बता रही हूँ जो लोगों को ट्रिगर करती हैं आपके बारे में, लेकिन ये आपकी क्वालिटीज़ हैं। हमेशा इस बात को याद रखिएगा, ये चीज़ें आपकी क्वालिटीज़ हैं, ये आपकी स्ट्रेंथ है, ये आपको लोगों से, भीड़ से अलग बनाती है। इसलिए ही लोग फिर आपके बिना तड़पते हैं या फिर लोग आपके साथ भी रिश्ता रखना चाहते हैं। तो आप में से कुछ लोग बहुत ही ज़्यादा क्लियरली बातों को कहने वाले हैं, यानी कि आप बहुत ही क्लियरली चीज़ें कह देते हैं। आपको पता है कि आपके रिश्तों में, आपकी सिचुएशन में, आपकी लाइफ में आपको किस तरह से बैलेंस बना के चलना है। आप थोड़े समय के लिए डेफिनेटली यहाँ पे परेशान होते हैं या आपको लगता है कि आपके हाथ से चीज़ें चली गई हैं और थोड़े समय के लिए लोग आपको परेशान देख सकते हैं और उसके लिए वो खुश भी होते हैं। यानी कि जब लोग ये देखते हैं कि आप थोड़े परेशान हैं तो उनको अच्छा लगता है, वो इंजॉय करते हैं चीज़ों को। लेकिन जैसे ही आप वापस आते हैं या फिर आप बैक करते हैं, लोगों को ये पता होता है कि आप उससे भी ज़्यादा ऊपर जाएंगे। यानी कि जब भी आप गिरते हैं आप एक कदम आगे ही बढ़ के उठते हैं और लोग इस बारे में या इस तरह की चीज़ों को आपके बारे में समझ चुके हैं और आपके बारे में जानते हैं। तो इसलिए भी आप जब भी आपकी लाइफ में कोई ऐसा मौका आता है, ऐसी सिचुएशंस आती हैं जब आपके लिए कोई गिरने का कारण बनती हैं या आपके लिए कोई फेलियर का कारण बनती हैं, तो आप पहले से भी ज़्यादा समझदार, पहले से भी ज़्यादा अपने गोल पे फोकस्ड, पहले से ज़्यादा चीज़ों को अटेंशन देने वाले, पहले से ज़्यादा चीज़ों में बैलेंस क्रिएट करने वाले, ये आपकी एनर्जीज हैं जो आपको और भी ज़्यादा आगे बढ़ाती हैं। आपकी एनर्जीज ऐसी हैं जहाँ पर आप लोगों के दिए हुए स्ट्रेस के ऊपर अपनी खुशियों को चूज करते हैं, आप उनके ऊपर हंसते हैं। यानी कि जब भी लोग आपको ट्रिगर करने की कोशिश करते हैं या फिर आपको नीचा गिराने की कोशिश करते हैं, आप उनके ऊपर हंसते हैं क्योंकि आपको ये बात पता है कि आप किस जगह एग्जिस्ट करते हैं। तो डेफिनेटली यहाँ पे कुछ ऐसी एनर्जीज हैं जो कहती हैं कि आपके वर्क फील्ड में ऐसे लोग हो सकते हैं, आपके एरिया में ऐसे लोग हो सकते हैं, आपके रिलेशनशिप में भी ऐसे लोग हो सकते हैं, या आपको ऐसे लोग मिले हैं जीवन में जिन्होंने हमेशा आपको नीचे गिराकर खुश होना चाहा है या फिर आपको नीचे गिराकर उनको बहुत ज़्यादा खुशी मिली है। आपने अपने ऊपर फोकस किया है। आप में से कुछ लोग स्पिरिचुअल डेफिनेटली यहाँ पे हो सकते हैं क्योंकि लाइफ के लर्निंग लेसन्स आपके बड़े हैं और आपने बहुत कुछ सीखा है जीवन से और उन सारे लर्निंग लेसन्स को आपने यहाँ पे इम्प्लीमेंट किया है। अपनी लाइफ में आपने खुद को बेहतर बनाने की कोशिश की है। इनके जीवन में जब भी कुछ हुआ है आपने उससे कुछ सीखा है, अपने लर्निंग लेसन्स लिए हैं, अपने एक्सपीरियंसेस देखे हैं और फिर उसके आधार पर आपने अपने अगले कदमों को डिसाइड किया है या फिर अपनी सिचुएशन को आप अच्छा बनाते चले गए हैं।
ऐसा नहीं है कि आपने फेलियर का सामना नहीं किया है, आपने बहुत ज़्यादा किया है, लेकिन ये जितने भी फेलियर्स आपको मिले हैं, जितनी भी सिचुएशन आपको मिली है, जितने भी लोग आपको ऐसे मिले, उन सब लोगों के ऊपर आपने अपनी विजडम को चूज किया है, यानी कि आपने हायर सिचुएशन को देखना चूज किया है। हालांकि कुछ लोग ऐसे हो सकते हैं आप में से जो कि कुछ समय के लिए थोड़े डाउन हो जाते हैं, लेकिन फिर आपको पता है कि आपको लाइफ की ब्राइट साइड देखनी है और आप चीज़ों को let go कर देते हैं, यानी कि आप बहुत ज़्यादा देर तक उसमें ट्रैप नहीं रहते हैं। और यही बात लोगों को आपके बारे में ट्रिगर करती है। आपको उदास करना आसान नहीं है, आपको डाउन करना आसान नहीं है, या फिर आपके अंदर नेगेटिव एनर्जी भरना आसान नहीं है, क्योंकि आप हर चीज़ को तोल मोल के देखना पसंद करते हैं, कौन सी चीज़ आपको नुकसान देगी, कौन सी चीज़ आपको फ़ायदा देगी। और ये एक बहुत ही ज़्यादा ब्रिलियंट एनर्जी है। ये एक सेल्फिश एनर्जी नहीं है जहाँ पर आप स्वार्थी हो रहे हैं। यहाँ पर आपको ये पता है कि आपको किन लोगों को अपनी लाइफ में आने देना है और किन लोगों को अपनी लाइफ में नहीं आने देना। आप एक बैलेंस क्रिएट करना जान गए हैं और ये जो जानना है, ये जो बैलेंस क्रिएट करना है, ये ऐसे ही नहीं आया है, ये आया है आपके पास में उस सारी सिचुएशन से, उन सारे हालातों से जो कि लोगों ने आपकी लाइफ में डाली है या फिर लोगों ने आपको एक्सपीरियंसेस दिए हैं। आपका शुरू से ही ऐसा रहा होगा लाइफ के अंदर कि आप अपने पर्पस पे, अपने गोल पे फोकस करते रहे हैं कि लाइफ में क्या अच्छा आप क्रिएट कर सकते हैं। हालांकि बहुत सारे कार्मिक रिलेशन आपकी लाइफ में रहे हैं ऐसे जिनको बैलेंस करने के लिए आपको ऐसे लोगों के साथ या तो रिश्ता बनाना पड़ा या फिर ऐसे लोगों के साथ आप रिश्तों में ट्रैप हुए जिनके साथ कार्मिक बैलेंस करके आप आगे बढ़े और उसमें आपको दुख भी बहुत पहुंचा। और ये बात आपको पता है, लेकिन आप खुद के ऊपर ट्रस्ट करना जानते हैं, आप खुद के ऊपर बिलीव करना जानते हैं, इसलिए आप सारी सिचुएशन को फेस भी कर पाए और उन सारी सिचुएशन से आगे भी निकल पाए। और यही बात लोगों को आपके बारे में ट्रिगर करती है। तो जो चीज़ ये आपके बारे में लोगों को ट्रिगर करती है वो आपकी खूबियां हैं, उनको बनाए रखिएगा। और आपकी लाइफ के अंदर आपने ऐसे लोगों को कट ऑफ किया है, कुछ ऐसे लव रिलेशनशिप आपके हो सकते हैं, कुछ आपके फ्रेंड्स हो सकते हैं, कुछ आपके फैमिली मेम्बर भी हो सकते हैं जिनके साथ आपने कट ऑफ किया है। हालांकि बहुत सारा बैलेंस आप बनाने की कोशिश करते हैं, आप अपनी तरफ से अच्छा देने की, अच्छा समझाने की और एक पेशेंस रखने की कोशिश करते हैं, लेकिन जब आप ये समझ लेते हैं कि लोग अब इस लायक नहीं रहे हैं, कि उनके साथ में अब पेशेंस से काम चलेगा, तो आपकी लाइफ में रियल में डिलीट बटन है और ये रियल का डिलीट बटन या ब्लॉक बटन आप अपनी लाइफ में यूज़ करना भी जानते हैं। और ये बहुत ही अप्रिशिएट करने वाली बात है, जो लोग भी अपनी लाइफ में इस डिलीट बटन को यूज़ करना जानते हैं, यानी कि आपको कब किसके साथ में रिश्ता रखना है, कितना रखना है, नहीं रखना है, अगर आप इस बात को जानते हैं और आप इस चीज़ के ऊपर एक्ट करना जानते हैं तो लाइफ आपकी बहुत आसान हो जाती है। मैं भी इस चीज़ को बहुत अच्छे से जानती हूँ कि लाइफ के अंदर डिलीट बटन होना कितना इंपॉर्टेंट होता है और मैं भी उसका कंटिन्यूटी से यूज़ करती रहती हूँ। मुझे जब भी लगता है कि कोई चीज़ मुझे नेगेटिविटी दे रही है तो मैं फ़ौरन उसको अपनी लाइफ से डिलीट कर देती हूँ और इसमें कोई भी बुराई नहीं है। हालांकि अपने रिश्तों में हमेशा ही प्रयास करना चाहिए और जो आप करते भी हैं तो अपने रिश्तों में प्रयास करने के बाद ही, चाहे वो रिश्ते कोई से भी हों, लोग कोई से भी हों, जब आपको लगता है कि आपके सारे प्रयास खत्म हो गए हैं तो उसके बाद में आपके पास डिलीट बटन का ऑप्शन है, उसको यूज़ जरूर कीजिए। विक्टिम मोड में रहना या अपने आप को विक्टिम बनाना और ये कहना कि हमारी लाइफ में लोगों की वजह से पेन है, उससे पहले या उससे बेहतर है कि आप ये देखें कि आपने उनको इतना अलाउ क्यों कर रखा है जो वो आपको पेन दे रहे हैं। रिश्ते कोई से भी हों, उनके अंदर एक बाउंड्रीज हमेशा ही अच्छी होती हैं। अगर आपने अपने जीवन की बागडोर दूसरे लोगों के हाथ में सौंप दी है या अपनी खुशियां दूसरे लोगों के हाथ में सौंप दी हैं तो डेफिनेटली आपको पेन मिलेगा और फिर आप उसके लिए किसी से शिकायत नहीं कर सकते, क्योंकि आपकी बागडोर, आपका जीवन, आपकी खुशियां, आपकी हंसी सब कुछ दूसरों के हाथ में है। तो उनसे जो भी आपका अपना है लीजिए, अपने रिश्ते निभाइए, प्यार दीजिए, सम्मान दीजिए, लेकिन आपकी खुशी या आपका खुश होना पूरी तरह से आपकी जिम्मेदारी है। और जिन लोगों ने भी इस ऑप्शन को चुना है, आप डेफिनेटली ये जानते हैं, और अगर आप ये नहीं जानते हैं तो जानिए, क्योंकि जिस टाइम आप अपनी इस, इस स्ट्रेंथ को आप क्लेम कर लेंगे उसी वक्त से आपके जीवन में ये सारी एनर्जीज मैनिफेस्ट हो जाएंगी। तो आपके लिए ये एनर्जीज बहुत ही ज़्यादा फ्रूटफुल हैं, बहुत ही ज़्यादा बेनिफिशियल हैं और आपकी लाइफ में एक बहुत ही सुंदर ग्रोथ और चेंज लेकर आ रही हैं। यानी कि ये चेंजेस उन लोगों के लिए हैं जो कि इस चीज़ को नहीं जानते हैं, लेकिन ऑप्शन वन में जिन लोगों ने भी इस ऑप्शन को चुना है, लोग आपकी इन बातों से बहुत ही स्ट्रांगली ट्रिगर होते हैं और डेफिनेटली होते ही रहेंगे। डेफिनेटली कह रही थी और यही कार्ड आ गया। Definitely yes, the answer to your question is strong yes. तो अगर इसको लेकर आपके मन में, अगर आपके मन में किसी स्पेसिफिक पर्सन को लेकर क्वेश्चन है कि क्या ये इंसान मुझसे ट्रिगर होता है और आपको डाउट है, डेफिनेटली वो इंसान आपसे ट्रिगर होता है। और यहाँ पर आपको ये डिसाइड करना होगा, it's time to clearly make a decision about what you want. आप इस चीज़ को एक्चुअली जानते हैं कि आपको लाइफ में क्या डिसाइड करना है, क्या आपको चाहिए, क्या आपकी लाइफ में होना चाहिए, कौन सी चीज़ आपको खुशी दे सकती है, कौन सी चीज़ें आपकी खुशियों से आपको दूर करती हैं, कौन सी चीज़ें आपकी लाइफ में ग्रोथ का कारण बनती हैं और कौन सी चीज़ें आपकी लाइफ में आपको फेलियर देती हैं। ये एक बहुत ही ज़्यादा क्लियर एनर्जीज हैं जहां पर आपको लाइफ में क्या चुनना है, कहां तक पहुंचना है, उसके बारे में आपको पता है। आपका क्लियर माइंडसेट भी लोगों को ट्रिगर करता है और जब आप अपने गोल की तरफ फोकस करते हैं या अपने गोल के लिए बातें करते हैं या अपने जीवन की खुशियों की तरफ बातें करते हैं तो वो भी चीज़ें लोगों को स्ट्रेस देती हैं, उनको टेंशन देती हैं कि ये इंसान इतना क्लियरली कैसे सोच सकता है या इसके पास ये थॉट कैसे आते हैं या इसकी क्रिएटिविटी इतनी हाई क्यों है या इतनी सारी एनर्जी ये इंसान कहाँ से लाता है या किस तरह से ये इंसान डिसीजन ले लेता है। तो आपकी सिचुएशन में या आपकी लाइफ में ये एनर्जीज बहुत ही ज़्यादा प्रोमिनेंट हैं जो ये कहती हैं कि आपकी यही बातें लोगों को बहुत ज़्यादा ट्रिगर करती हैं। आपके रिश्तों में भी इस तरह की एनर्जीज डेफिनेटली रही होंगी जहाँ पे लोगों ने आपको थोड़ा सा हो सकता है दबा के रखने की कोशिश की हो, लेकिन आप दबे नहीं होंगे। हालांकि आपकी एनर्जीज ऐसी हैं जो कि अगर आप बहुत ज़्यादा कोई आपको पुश करने की कोशिश करे या फिर आपसे आपको इमोशनली ब्लैकमेल करने की कोशिश करे तो आप थोड़ा सा डाउन हो जाते हैं, आप थोड़ा सा बुझ जाते हैं, आपकी लाइफ थोड़ी कम हो जाती है। तो आप डेफिनेटली उस, उस रिश्ते के अंदर या उस एनर्जी के अंदर आप खुश नहीं रह पाते। यानी कि अगर लोग आपके साथ लड़ते हैं या आपको निगेटिविटी देते हैं तो आप उदास हो जाते हैं अंदर से और आप इस तरह की चीज़ों को आप इस तरह की चीज़ों को, इस तरह के रिश्तों को, इस तरह के लोगों को बिल्कुल भी अप्रिशिएट नहीं करते हैं। अगर आप उनसे कह भी नहीं पाए तो आप उनके साथ इंजॉय भी नहीं कर पाते हैं। तो आपके लिए ये ज़रूरी है कि आप खुद को नर्चर डेफिनेटली करें, खुद की केयर डेफिनेटली करें और अपने लिए डेफिनेटली आपके लिए हमेशा ही एक येस मोड रहता है। जो कुछ भी करना है जीवन में, उत्साह चाहिए, उमंग चाहिए, खुशियाँ चाहिए, तो एक येस मोड में आप हैं। और अगर आपके इस येस मोड को कोई स्ट्रेस देने की कोशिश करता है, कोई आपको बुझाने की कोशिश करता है, कोई आपके अंदर एक टेंशन क्रिएट करने की कोशिश करता है, तो आप थोड़े से बुझ जाते हैं। लेकिन आपको ये पता है कि अपनी लाइट कैसे आपने ऑन करनी है और इस चीज़ से भी लोग ट्रिगर होते हैं, यानी कि आपकी खुशियों से भी ट्रिगर होते हैं, लाइफ में बैलेंस क्रिएट करने से भी ट्रिगर होते हैं। अगर आपने एक हायर एजुकेशन ली है या फिर आपके पास नॉलेज या विजडम बहुत है तो उससे भी ट्रिगर होते हैं। यानी कि इस ऑप्शन के लिए अभी मैंने अदर ऑप्शंस की रीडिंग नहीं की है, लेकिन इस ऑप्शन के लिए आप जो कुछ भी करते हैं उन सब चीज़ों से लोग ट्रिगर होते हैं। और यही चीज़ें आपको यूनिक बनाती हैं, आपको खूबसूरत बनाती हैं और आपकी लाइफ में और भी ज़्यादा इस तरह के लोगों को खींचती हैं। आपकी वाइब्रेशंस में कुछ ऐसी एनर्जी है जो कि जितना आप आगे बढ़ते हैं उतना ही आपकी लाइफ में आपको ऐसे लोग मिलते चले जाते हैं जो नेगेटिव हैं, लेकिन आप उन सबसे ऊपर हैं, इसलिए आप एक हेलीकॉप्टर व्यू से चीज़ों को देखने की कोशिश करते हैं। देखते हैं आपको डिवाइन क्या गाइड करना चाहता है। Thank you so very much divine आपकी गाइडेंस के लिए। Listen to your intuitive feelings, your body is receiving accurate messages from the divine. देखिए यहाँ पे भी आपके लिए मैसेज है डेफिनेटली यस का। तो जो बात मैं समझ पा रही हूँ यहाँ पे वो ये है कि अगर आपके मन में किसी इंसान को लेके एक क्वेश्चन है कि क्या ये इंसान मेरे बारे में ऐसा सोचता है, तो वो कोई सा भी हो वो हो सकता है। अपनी इंट्यूशन की तरफ फोकस कीजिएगा, क्योंकि आपकी इंट्यूशंस ना बहुत ही हायर विजडम से आती हैं और जब आपकी इंट्यूशन हायर विजडम से आती हैं तो आपको एक्चुअली पता है कि आपके सिचुएशन में कौन आपके लिए बेहतर है, कौन आपके लिए बेहतर नहीं है। इसलिए अगर किसी भी इंसान के प्रति, किसी सिचुएशन के प्रति आपको लाइफ में कभी भी ऐसा लगे कि ये इंसान आपकी भावनाओं को ट्रिगर कर रहा है या जानबूझकर कर रहा है, डेफिनेटली यस है ये जवाब कि हाँ ऐसा हो रहा है, उससे सचेत रहिएगा। यहाँ पर जो मैं देख पा रही हूँ आपके कार्ड्स में, और आप खुद भी देख सकते हैं, अ, अभी तक अभी एक दो कार्ड बाकी हैं, लेकिन फिर भी जितने कार्ड्स हैं यहाँ पे अगर आप खुद भी देखें तो इस कार्ड में रेनबो कलर है, इस कार्ड में भी है, इसमें भी है, इसमें भी है, इसमें भी है और इसमें भी है, और यहाँ पर भी एक लाइट रेनबो है। तो मैं आपको जो बताना चाहती हूँ वो ये है, अगर आपने अदर कार्ड्स देखे हैं जो कि हम इसमें से यूज़ करते हैं, इसमें से हम कार्ड ले नहीं रहे हैं आज, द लाइफ नेविगेटर डेक में से, इसमें एक कार्ड है, है ना, ये कार्ड है ब्लेसिंग्स का। ये कार्ड जो है ये कहता है कि जिस तरह से रेनबो वाइट लाइट के अंदर छुपा हुआ होता है, उसी तरह से जब लाइफ में डार्कनेस होती है तब भी ब्लेसिंग्स से भरी हुई होती है लाइफ। तो हम अपनी लाइफ में जब अपनी ब्लेसिंग्स को काउंट करते हैं तो अपने आप ही रेनबो हमारे जीवन में आ जाता है। तो कहने का मेरा मतलब ये है, इस कार्ड को दिखाने का आपको मतलब ये है कि ये आपकी लाइफ का रेनबो है और यहाँ पर बहुत सारे रेनबो कलर के कार्ड हैं, यानी कि रेनबो कलर्स हैं।
तो आप अपने जीवन को ऐसा ही देखते हैं कि अगर आपकी लाइफ में कोई डार्कनेस आती है तो आप उसमें जो भी हिडन ब्लेसिंग्स हैं उनको देखने की कोशिश करते हैं। जब मैं ये कार्ड आपके लिए ले रही थी तो एक के बाद एक ये कार्ड ना लाइन से थे, तो मैंने ले लिया आपके लिए। ये कार्ड ये कहता है कि आप अपने कॉन्फिडेंस, अपने लविंग माइंडफुलनेस से अपने और अपने आसपास के लोगों की लाइफ में जो चेंजेस हैं वो कर सकते हैं। ये कार्ड है लव का। ये कार्ड भी ये कहता है कि जो लव की एनर्जीज हैं बहुत स्ट्रांग रहती हैं, चूज करते रहिए। ये अगेन कार्ड है चूज लाइफ कलर्स का, इसमें भी रेनबो कलर है। इन कार्ड्स को दिखाने का आपको मतलब ये था मेरा कि ये आपकी लाइफ है, यानी कि आप लाइफ में कलर्स को चूज करते हैं, आप लाइफ में लव को चूज करते हैं, आप लाइफ में जो भी एनर्जीज हैं, हाई एनर्जीज हैं, उनको चूज करते हैं, कॉन्फिडेंस की, लविंग माइंडफुलनेस की और ब्लेसिंग्स की। ये आपकी खुद की एनर्जीज हैं। हालांकि मैं इन कार्ड्स को ले नहीं रही हूँ, लेकिन ये मेरे माइंड में बहुत स्ट्रांगली क्लिक किया था, इसलिए मैंने आपको दिखाने के लिए सिर्फ लिया था। तो ये आपकी एनर्जीज हैं जो कि लोगों को ट्रिगर करती हैं। <laughs> तो आप प्लीज़ एनर्जी को बनाए रखिए, क्योंकि इस तरह की एनर्जीज भी लाइफ में होना बहुत ही इंपॉर्टेंट होता है। कट your cords का मैसेज है, तो देखिए जो बात मैंने आपसे कही थी वही बात है कि आप लाइफ में लोग से, लोगों के साथ में रिलेशंस को कट करने में टाइम नहीं लगाते। आप लोगों की लाइफ में रियल में डिलीट बटन है। ईयर चक्रा का मैसेज है, अगेन ये कार्ड आपकी इंट्यूशन की बात करता है कि बाहर से आप जो सुन रहे हैं, साउंड से जो आप सुन रहे हैं, आप उसकी तरफ ध्यान देते हैं। आप प्रेयर्स करते रहिएगा और जब भी आपको ये लगे कि आपकी लाइफ में या आपकी सिचुएशन में कोई आपको इंट्यूशन हो रही है, किसी इंसान के लिए कोई इंट्यूशन हो रही है, तो डेफिनेटली येस है वो जवाब। अपनी इंट्यूशन को कभी इग्नोर नहीं कीजिएगा, क्योंकि आपकी इंट्यूशंस बहुत ही ज़्यादा हायर विजडम से आती हैं, या फिर आपने लाइफ में जो एक्सपीरियंसेस लिए हैं वो आपको सही तरीके से, सही जगह, सही सिचुएशन के लिए, सही लोगों के लिए गाइड करते हैं। तो आपकी लाइफ के अंदर ये आपकी कुछ क्वालिटीज़ हैं जो लोगों को ट्रिगर करती हैं। अब आपको समझ में आ जाएगा, या आता तो होगा ही, लेकिन अब और समझ में आ जाएगा कि आपके अंदर ऐसी कौन सी क्वालिटीज़ हैं जो लोगों को ट्रिगर करती हैं। वैसे बहुत ही अप्रिशिएट करने वाली एनर्जीज हैं ये। इन दिनों जो रीडिंग हो रही है, हर दिन के साथ आप लोगों की एनर्जीज हाई होती जा रही हैं और मैं इस चीज़ को देखकर बहुत खुश हूँ, बहुत ही अप्रिशिएट करती हूँ। लेकिन मैं इस चीज़ को बहुत ज़्यादा अप्रिशिएट करती हूँ आपकी कि आप लोगों की लाइफ में रियल में ही डिलीट बटन है। ये होना चाहिए। अगर हमारी लाइफ में नहीं होता है, लोग फिर हमारा फ़ायदा उठाते हैं और हम हमेशा ही हम उस एनर्जी के अंदर ट्रैप रहते हैं और उससे बाहर नहीं निकल पाते। तो होप कि आपके लिए ये मैसेजेस कुछ काम के रहें, काम के रहे हों। आपको वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा, कोई सजेशन हो तो जरूर दीजिएगा और कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा ये रीडिंग आपके लिए कैसी रही। आपके समय बहुत बहुत शुभ हो। Thank you so very much. God bless you all. Welcome option two, आपका बहुत बहुत स्वागत है आपकी रीडिंग में। तो देखते हैं कि आपकी कौन सी ऐसी बातें हैं जिनसे लोग ट्रिगर हो जाते हैं। Thank you so very much spirit आपकी गाइडेंस के लिए। ऑप्शन टू की ऐसी कौन सी बातें हैं जिनसे लोग ट्रिगर हो जाते हैं। ओके, यहाँ पर आपके लिए कार्ड है टेन ऑफ पेंटाकल्स का, माय गॉड, सन का, ओ my God, बहुत ही खूबसूरत कार्ड है द वर्ल्ड का। यहाँ पर आपके लिए कार्ड है सेवन ऑफ कप्स का। ओके, कुछ अदर कार्ड्स भी ले लेते हैं। Thank you so very much spirit आपकी गाइडेंस के लिए। ऑप्शन टू की ऐसी कौन सी बातें हैं जिनसे लोग ट्रिगर हो जाते हैं। ये हम क्लैरिफिकेशन कार्ड लेंगे इन कार्ड्स के।
Okay, मुझे लगता है एक दो बार और शफल करना चाहिए। Thank you so very much spirit आपकी गाइडेंस के लिए। ऑप्शन टू की ऐसी कौन सी बातें हैं जिनसे लोग ट्रिगर हो जाते हैं। Okay, ये क्लैरिफिकेशन कार्ड है, चेंज का यहाँ पे मैसेज है, फ्रेंडलीनेस का मैसेज है और यहाँ पे मैसेज है आपके लिए कंप्लीशन का। यहाँ पर मैसेज है आपके लिए अंडरस्टैंडिंग का, यहाँ पर आपके लिए मैसेज है द ड्रीम का। तो आपके लिए जो सबसे पहली चीज़ है जिससे लोग ट्रिगर होते हैं वो ये है कि आप चीज़ों को हील करना जानते हैं, चाहे वो आप खुद हैं, आपके रिलेशनशिप है या आपकी लाइफ का कोई सा भी एरिया है। आपकी लाइफ में जो भी चेंजेस होते हैं उनमें कैसे सर्वाइव करना है ये आप जानते हैं, यूनिवर्स के साथ कैसे कनेक्ट होना है ये आप जानते हैं, यानी कि जो भी आपके आसपास चल रहा है उसको आप किस तरह से बेहतर बना सकते हैं इसके बारे में आपको जानकारी है। या फिर आप उन चीज़ों को इतना बेहतर बना लेते हैं कि लोग ये समझते ही रह जाते हैं कि किस तरह से आप अपनी चॉइसेस कर पाए, किस तरह से आप अपनी सिचुएशन को बैलेंस कर पाए, किस तरह से आप खुद को हील कर पाए। यानी कि आपके बारे में कुछ ऐसी चीज़ें हैं जो कि इनर पावर से आती हैं और अपनी इनर पावर को क्लेम करना आप जानते हैं। आपको ये भी पता है कि आपकी भक्ति बहुत ज़्यादा हो सकती है, यानी कि डिवाइन के प्रति आपका जो डेडिकेशन है, डिवोशन है, या किसी स्पेशल देवी देवता के प्रति या किसी किसी भी एनर्जी के प्रति, यानी कि हायर बींग्स के प्रति आपका कोई ना कोई ऐसा डेडिकेशन है जो यहाँ पे मुझे दिखाई दे रहा है। आपकी खुद की एनर्जीज भी अगर आप देखें, आप कार्ड्स देखें तो इनमें डेफिनेटली डिवाइन के साथ में आपका एक कनेक्शन बहुत स्ट्रांग है। आपके अंदर एक प्लेफुल वाली प्लेफुलनेस वाली एनर्जीज हैं, यानी कि लाइफ को आप जीना जानते हैं, अपने कम में भी या फिर कम पैसों में, कम चीज़ों में, कैसी चाहे कम जो भी आपकी लाइफ के अंदर कम है उसमें कैसे खुश रहना है ये आप जानते हैं, इसलिए भी लोग ट्रिगर होते हैं। यानी कि अगर आपके पास थोड़ा भी है और लोगों के पास बहुत भी है तो भी आप किस तरह से खुश हो जाते हैं या फिर आप खुश रह पाते हैं, ये भी चीज़ें लोगों को ट्रिगर करती हैं। यहाँ पे ये भी चीज़ें लोगों को ट्रिगर करती हैं कि आपके जीवन में लोग आपको अच्छे मिलते हैं या ऐसे लोग आपको कैसे मिल जाते हैं जो कि आपको अप्रिशिएट करते हैं। यहाँ पे एप्रिसिएशन वाली एनर्जीज हैं, यहाँ पे ऐसे लोगों की एनर्जीज हैं जहाँ पर आप उनसे मिलते हैं, उनको दोस्त बना लेते हैं, यानी कि लोग आपके प्रति आकर्षित बहुत जल्दी होते हैं। कैसे जीवन में सर्वाइव करना है ये आप जानते हैं, खुद की शक्तियों को कैसे एकत्र करना है ये आप जानते हैं, और किस तरह से जीवन में एक समझ होती है वो आप जानते हैं। यानी कि आपकी समझ से भी ट्रिगर होते हैं, आपकी खुशियों से भी ट्रिगर होते हैं, आपको लोग किस तरह के मिलते हैं उनसे भी ट्रिगर होते हैं। यानी कि यहाँ पे मुझे ऐसा लगता है, मुझे ऐसा महसूस हो रहा है यहाँ पे कि आपकी लाइफ में इस तरह की चीज़ें रही हैं जो कि आप में से कुछ लोगों के एक्स हो सकते हैं इस तरह की एनर्जीज के, जो कि आपको खुश देखकर यहाँ पर खुश नहीं होते। हो सकता है कि आपके कोई ऐसे एक्स हों जो कि अपनी लाइफ में दुखी हों और अब आप एक स्टेबल रिलेशनशिप में हो या फैमिली आपकी बहुत अच्छी हो, या आपको ऐसे हस्बैंड या वाइफ मिले हों जो कि बहुत ही ज़्यादा समझदार हों।
कुछ ऐसी एनर्जीज मैं यहाँ महसूस कर पा रही हूँ। सबके लिए डेफिनेटली ये बात नहीं है, लेकिन कुछ लोगों के लिए ऐसी बात जरूर है। और जिन लोगों के लिए ये बातें नहीं भी हैं तो भी अगर आपके कोई एक्स हैं वो यहाँ पे यही सोचते रहते हैं या इस चीज़ से भी ट्रिगर होते हैं कि आप उनके बिना कैसे जीवन जी रहे हैं या कैसे जीवन जी सकते हैं। अगर आपके कोई एक्स आपको कभी देखें तो वो डेफिनेटली इस बात से ट्रिगर हो जाएंगे। कैसे खुद को बेहतर बनाना है ये आप जानते हैं, कैसे दुनिया में सर्वाइव करना है ये आप जानते हैं। यहाँ पे ये दोनों कार्ड सेम कार्ड हैं, यानी कि वर्ड के नीचे ही वर्ड का कार्ड आया है जो कि चेंजेस की बात तो करता ही है, यहाँ पे ऑलरेडी चेंज का कार्ड है, लेकिन ये आपकी सिचुएशन में किसी ना किसी कंप्लीशन की बात करता है। आपने अपनी लाइफ के कुछ ऐसे एरिया के अंदर सर्कल को सर्कल्स को कंप्लीट किया है जहां पर बहुत कुछ उतार चढ़ाव वाला था, जहां पर बहुत कुछ लेसन्स लर्न किए हैं आपने, जहां पर बहुत सारी ट्रिगरिंग एनर्जीज ऑलरेडी रही हैं, जहां पर आप खुद भी ट्रिगर होते रहे हैं। यानी कि यहाँ पे जो कुछ भी आता है आपके खुद के ट्रिगर होने से भी आता है। आप सेंसिटिव हो सकते हैं, यानी कि आपकी सिचुएशन ऐसी रही है पास्ट के अंदर जहाँ पर आपको हर बात हर्ट करती थी, हर बात आपको चुभती थी, हर बात आपको ट्रिगर कर जाती थी, यानी कि आप बहुत ही ज़्यादा इमोशनल या सेंसिटिव रहे होंगे। जो मुझे यहाँ महसूस हो रहा है कि आप बहुत ही जल्दी रो भी पड़ते होंगे। तो आप ऐसी जगह, ऐसी सिचुएशन से डेफिनेटली बाहर निकले हैं। आपने जब भी अपनी सिचुएशंस को चेंज किया है उस सिचुएशन में आपका कुछ ना कुछ भला हुआ है, कुछ ना कुछ बेहतर हुआ है, अपने आप को और भी ज़्यादा समझ पाए हैं और इस चीज़ से भी लोग ट्रिगर होते हैं। कि पाइल के अंदर जो एनर्जीज हैं वो ये कहती हैं कि आपकी खुशी से लोग जलते हैं, यानी कि ये एनर्जीज बहुत ही ज़्यादा स्ट्रांग है। आप किस तरह से खुद को आगे बढ़ा रहे हैं, किस तरह से आप अपने जीवन में कुछ कर सकते हैं, इस चीज़ से भी लोगों को परेशानी मुझे यहाँ दिखाई दे रही है। कुछ हो सकता है आप में से कुछ लोग बहुत ही ज़्यादा ट्रेडिशनल फैमिली से आते हैं और उससे हटकर आपने कुछ करना चूज़ किया है, या फिर कुछ ऐसा करना आपने चूज़ किया है जो कि आमतौर पे आपकी फैमिली में नहीं होता। आप अपने कुल के ऐसे दीपक हो सकते हैं, ऐसे चिराग हो सकते हैं जो कि अलग ही तरह से रोशन होता है। तो आपकी एनर्जी नॉर्मल लोगों से अलग है, यानी कि भीड़ में आप अकेले ही एक पर्सन हो सकते हैं जिसकी एनर्जी टोटली अलग होती है। आप में से कुछ लोगों के लिए ये एनर्जीज ऐसी भी हैं जहां पर आप परिवार को जोड़कर रखना जानते हैं, यानी कि कैसे परिवार में खुश रहा जाता है, बच्चों को कैसे खुश रखा जाता है, बड़ों को कैसे खुश रखा जाता है, ये चीज़ भी आप जानते हैं। इससे भी लोगों को परेशानी होती है या ट्रिगर होते हैं कि आप सभी रिश्तों के साथ में एक सामंजस्य कैसे बिठा लेते हैं, आप चॉइसेस या ऑप्शंस में से कैसे चूज़ कर लेते हैं, आप उदास क्यों नहीं हैं, आप क्यों उस पीस वाली एनर्जी के साथ हैं, क्यों उस जॉय वाली एनर्जी के साथ हैं, ये चीज़ भी लोगों को बहुत ज़्यादा ट्रिगर करती है। जो मैं यहाँ पे समझ पा रही हूँ वो एनर्जीज ये कहती हैं कि आपने अपने ऊपर काम बहुत किया है, यानी कि इनर वर्क बहुत लगा है आपका, और इस वजह से आप एक बैलेंस क्रिएट कर पाए हैं। अगर आप मेडिटेशन करते हैं तो बहुत अच्छी बात है, अगर आप नहीं करते हैं तो आपको डेफिनेटली यहाँ पे मेडिटेशन करना चाहिए। मेडिटेशन आप में से कुछ लोगों के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है जो कि आपको लाइफ में और भी आगे लेकर जा सकता है। आप लाइफ में चॉइसेस करना पसंद करते हैं और उन चॉइसेस को आप हील करना पसंद करते हैं।
क्योंकि आपको ये पता है कि सिचुएशन के साथ में आप बैठ नहीं सकते हैं, यानी कि अगर कोई दुख भी है तो उस दुख को भी आप देखते हैं और उसको हील करना चाहते हैं और हील कर कर अपनी लाइफ को एक बैलेंस में लेकर जाना चाहते हैं। तो अगर आपका कोई दुख है उसके साथ आप किस तरह से डील करते हैं, इस चीज़ से भी लोग ट्रिगर होते हैं। आप में से कुछ लोगों की एनर्जीज ऐसी भी हैं जो कि बहुत सारे भागों में बटी हुई हैं, यानी कि आप अपने आप को लेकर इतने कॉन्शियस रहते हैं या फिर आप अवेयर रहते हैं अपने रिश्तों के लिए कि किस रिश्ते में आपको कैसे रिएक्ट करना है, किस रिश्ते को आपको कैसे संभालना है, किस रिश्ते में आपको कैसे बैलेंस क्रिएट करना है। डेफिनेटली ये चीज़ भी लोगों को ट्रिगर करती है। वैसे आपकी जो लाइफ है बहुत ही अलाइनमेंट के अंदर है जो मुझे यहाँ दिखाई दे रही है, क्योंकि यहाँ पे जैसे आपके कार्ड आए हैं, टेन के नीचे ही टेन नंबर का कार्ड है, ट्वेंटी वन के नीचे ही ट्वेंटी वन नंबर का कार्ड है। ये नंबर आपके लिए इंपॉर्टेंट हो सकते हैं, लेकिन साथ ही साथ यहाँ पर आपके अंदर एक समझ है, एक समझदारी है कि आपको किसी भी नॉर्मल तरीके से रिश्तों में रिएक्ट नहीं करना, यानी कि उनको संभाल के चलना है। पास्ट को लेकर जैसे कहते हैं ना कि अफसोस ही प्रकट करते रहना या हमेशा उसी तरह की एनर्जीज में रहना, आप हमेशा उस तरह की एनर्जीज में रहना पसंद नहीं करते। आप पास्ट को लेकर थोड़े से दुखी हो सकते हैं, लेकिन फिर आप वहां से आगे बढ़ना पसंद करते हैं। चीज़ों को, सिचुएशंस को आप देखते हैं और उसमें बैलेंस कैसे क्रिएट कर सकते हैं, उसमें क्या अंडरस्टैंडिंग आप क्रिएट कर सकते हैं, उसकी तरफ आपका फोकस चला जाता है। कोई भी चीज़ आपकी लाइफ में बहुत ज़्यादा समय तक आपको परेशान नहीं कर सकती है, क्योंकि अपने आप को बैलेंस करना आप सीख चुके हैं। और ये ऐसे नहीं हुआ है, ये ऐसे ही हुआ है जब आपने लाइफ के बहुत सारे एक्सपीरियंसेस अपने जीवन में लिए हैं। यहाँ पर आपके लिए कार्ड है प्रैक्टिस का। ये कार्ड कहता है कि ये आपके जीवन में डेफिनेटली ऐसे नहीं आया है। आपने बहुत सारी समझदारी दिखाई है रिश्तों को नर्चर करने के लिए, चाहे आप जॉइंट फैमिली में रहते हो या आपके आसपास रिश्ते हों, उनको कैसे नर्चर करना है, उनके साथ कैसा व्यवहार करना है, बड़ों के साथ बड़ों जैसा, छोटों के साथ छोटों जैसा, लोगों के साथ मिलकर काम करना या लोगों के साथ में एक ऐसी एनर्जी को क्रिएट करना जहां पर एक बैलेंस आ जाता है। ये सारी चीज़ें वो हैं जो कि लोगों को आपके लिए ट्रिगर करती हैं और उनको परेशान करती हैं आपके बारे में। और एक ना आपके बारे में जो एनर्जी मैं महसूस कर पा रही हूँ कि ये चीज़ें आपके बारे में ट्रिगर करती हैं, लेकिन लोगों में ना आपको लेके क्यूरियोसिटी बहुत है, यानी कि लोग आपको लेके बहुत ज़्यादा उत्सुक रहते हैं कि आपकी लाइफ में एग्जैक्टली चल क्या रहा है, आप क्या खा रहे हैं, आप क्या पी रहे हैं, किन लोगों के साथ में आपका रिश्ता है, आपके फाइनेंशियल स्टेटस कैसा है, आपका माइंड का स्टेटस कैसा है। यानी कि यहाँ पे मुझे जो दिखाई दे रहा है वो ये है कि लोग आपको लेकर बहुत ही ज़्यादा उत्सुक रहते हैं। यह एक जो एनर्जीज होती हैं जो बार बार झांकना आपके जीवन में, ये एनर्जीज कुछ ऐसी हैं जो कि आपके जीवन में लोग बार बार झांकते रहते हैं। इस ऑप्शन को चुना है, आपको ये बात पता है कि लोग आपके जीवन में झांकते हैं, इसलिए भी आपको और ज़्यादा प्रेरणा मिलती है कि आप खुद को बेहतर बना सकें, खुद को आप सही रखें। हालांकि आपने बहुत ज़्यादा खुद को डिवाइन को समर्पित किया है और आप अपनी इनर नॉलेज से कह लीजिए या जो आपको अंदर से महसूस होता है उसके आधार पर ही आप जीवन में प्रैक्टिकल डिसीजंस लेते हैं। हालांकि यहाँ पे कोई भी कार्ड सोर्ड का नहीं है, पर ना जाने मुझे क्यों जो एनर्जी महसूस हो रही है वो सोर्ड कार्ड की हो रही है, सोर्ड्स की एनर्जी महसूस हो रही है, यानी कि बहुत ही ज़्यादा प्रैक्टिकल अप्रोच लाइफ को लेकर है आपकी, ऑप्शनल है अपने रिश्तों को लेकर, लेकिन यहाँ पर इमोशन से ज्यादा ना मुझे समझदारी नजर आ रही है। कहाँ पे किस तरह से और किस चीज़ के लिए आपको कैसा रिएक्ट करना है ये आपको पता है। ये सारी नॉलेज आपको ऐसे नहीं आई है, टाइम टू टाइम आपको एक्सपीरियंस मिलते रहे हैं, आपने लोगों को देख के समझा है, अपने एक्सपीरियंस से समझा है, तब जाकर आपको ये सारी समझदारी मिली है और तब आपने इन सब चीज़ों में ये सब रिएक्ट करना शुरू किया है। हालांकि आप बहुत सेंसिटिव रहे हैं लाइफ में और आप बहुत ज़्यादा हर्ट भी हुए हैं जो यहाँ पे दिखाई दे रहा है, लेकिन आपने अपनी लाइफ के चेंजेस को खुले हाथों से एक्सेप्ट किया है और आप चेंजेस के लिए हमेशा ओपन रहे हैं। आपको ये पता रहा है कि चेंजेस आपके लिए पेनफुल हैं, लेकिन फिर भी आप यहाँ पर चेंजेस के लिए ओपन रहे हैं। तो देखते हैं यहाँ पे डिवाइन आपको क्या और गाइड करना चाहता है। Thank you so very much spirit आपकी गाइडेंस के लिए। आप में से कुछ लोगों ने जैसे लाइफ में कुछ ना कुछ सेक्रीफाइस भी किया है, जो मुझे यहाँ पे एनर्जी महसूस हो रही है। Manifestation power, use your spiritual gifts and natural abilities to attract your desired outcome. Situation में अपनी मैनिफेस्टेशन पावर का यूज किया है। आपने अगर ऑप्शन वन चुनने का सोचा था तो उसको आप देख सकते हैं, यहाँ पर ऑप्शन वन में यही कार्ड आया है, cut off cut your cords का। तो आपकी मैनिफेस्टेशन पावर भी आपको लाइफ में बहुत ज़्यादा मदद करती है, क्योंकि आपका जो माइंडसेट है वो बहुत क्लियर है लाइफ को लेकर। आप लाइफ को लेकर चीज़ों को सुलझाते रहना चाहते हैं, आप उलझनों में बहुत ज़्यादा टाइम तक नहीं पड़ते हैं, आप चीज़ों से सीखते हैं और लगातार आगे बढ़ते चले जाते हैं। असेंडेंट मास्टर्स का कार्ड है, बहुत ही खूबसूरत कार्ड है। जैसे कि मैंने कहा कि डिवाइन के लिए या किसी न किसी खास के लिए आपका डेडिकेशन हो सकता है और असेंडेंट मास्टर्स अभी यूनिवर्स से, डिवाइन से सपोर्ट मिलता है। आपकी सोल जर्नी बहुत स्ट्रांग है, यानी कि आप स्पिरिचुअली बहुत ज़्यादा आगे बढ़े हुए हैं, एडवांस सोल हैं यहाँ पे जो मुझे दिखाई दे रहा है। और ये आपके लिए ऐसे नहीं हुआ है, ये आपके डेडिकेशन से हुआ है। आप उन लोगों में से हैं जिन्होंने लाइफ से सीखा, समझा और आगे बढ़ने की कोशिश की। अपने पास्ट की चीज़ों में पेन झेला है, लेकिन आपने उसके साथ स्टिक रहना पसंद नहीं किया और उस चीज़ में सर्वाइव कैसे करना है, उस जगह से आगे कैसे निकलना है, ये चीज़ भी लोगों को ट्रिगर करती है और उनको परेशान करती है। थर्ड आई चक्रा का कार्ड यही कहता है कि आपकी इंट्यूशन स्ट्रांग है, इसलिए अपनी इंट्यूशन के साथ हमेशा जाइएगा। और ये कार्ड ऑप्शन वन में, यानी कि इंट्यूशन की जो मैसेज, इंट्यूशन के मैसेजेस की जो एनर्जीज थी, ये भी ऑप्शन वन में थी। अगर आप उसको सुनना चाहते हैं, सुन लिया है तो बहुत अच्छी बात है, नहीं सुना है तो जरूर सुन लीजिएगा। हो सकता है कि आपको वहाँ से भी कोई ना कोई इन्फॉर्मेशन जरूर मिल जाए। तो होप कि आपके लिए ये मैसेजेस काम के रहें, काम के रहे हों या आपको कोई इन्फॉर्मेशन मिली हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा। कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा कि ये रीडिंग आपके लिए कैसी रही और अगर आपका कोई सजेशन है इस तरह के टॉपिक्स के लिए तो प्लीज़ जरूर दीजिएगा। आने वाले वक्त में आपको इस तरह के टॉपिक्स देखने को मिलते रहेंगे। आपका इस समय बहुत बहुत शुभ हो। Thank you so very much. God bless you all. Welcome option three, आपका बहुत बहुत स्वागत है आपकी रीडिंग में। तो देखते हैं कि आपके लिए क्या मैसेजेस आते हैं और यहाँ पर ऐसी कौन सी बातें हैं जो कि आपके बारे में लोगों को ट्रिगर करती हैं या लोग ट्रिगर हो जाते हैं। Thank you so very much spirit आपकी गाइडेंस के लिए। ऑप्शन थ्री की ऐसी कौन सी बातें हैं जिनसे लोग ट्रिगर हो जाते हैं, तो ये कार्ड आना चाहता है एट ऑफ सोर्ड्स का। Thank you so very much spirit आपकी गाइडेंस के लिए। आपके लिए कार्ड है the hanged man का, टेम्परेंस का, और यहाँ पर आपके लिए कार्ड है पेज ऑफ सोर्ड्स का। Okay, bottom of the deck है आपके लिए नाइट ऑफ सोर्ड्स का कार्ड। और यहाँ पे देखते हैं कि आपके लिए क्लैरिफिकेशन कार्ड्स में कौन से कार्ड आते हैं। Thank you so very much spirit आपकी गाइडेंस के लिए। ऑप्शन थ्री की ऐसी कौन सी बातें हैं जिनसे लोग ट्रिगर हो जाते हैं। तो यहाँ पे इन कार्ड्स के क्लैरिफिकेशन कार्ड चाहिए मुझे। Thank you so very much spirit आपकी गाइडेंस के लिए। यहाँ पर आपके लिए वो कार्ड है मास्टर का, वाह, कॉन्शियसनेस का, माय गॉड। आपके लिए कार्ड है सक्सेस का और यहाँ पर आपके लिए कार्ड है स्लोइंग डाउन का। वाह, यहाँ पर आपके लिए कार्ड है इंटेंसिटी का। यहाँ पर आपके बारे में जो सबसे पहली चीज़ मुझे समझ में आ रही है वो ये है कि आप अपनी लाइफ में जो कुछ भी करना चाहते हैं वो आप खुद ही करते हैं, यानी कि आपको कोई डिक्टेट नहीं कर सकता है, आपको कोई नहीं बता सकता है कि आपको क्या करना चाहिए और क्या नहीं करना चाहिए। ये सबसे बड़ी बात है जिससे कि लोग इरिटेट हो इरिटेट हो जाते हैं और कहीं ना कहीं ट्रिगर भी हो जाते हैं। आप में से कुछ लोगों के लिए ये बात इसलिए भी इम्पॉर्टेंट है क्योंकि जिस तरह से दुनिया को लोग देखते हैं आप थोड़े डिफरेंट तरीके से देखते हैं या डिफरेंट तरीके से देखना आप पसंद करते हैं। आपको क्योंकि इनर नॉलेज है, आपकी जो इनर जो नॉलेज कह लीजिए बहुत ही स्ट्रांग है, आपको इंट्यूशन हो जाती हैं लोगों के प्रति या सिचुएशन के प्रति, या फिर आपका एक अलग ही नज़रिया रहता है। आप लोगों को माफ़ भी कर देते हैं और आप उनसे गुस्सा भी हो जाते हैं, यानी कि ये कुछ ऐसी एनर्जीज हैं, थोड़ी सी आपको हो सकता है हंसी भी आए इस चीज़ के लिए कि क्योंकि हो सकता है ये आपके अंदर इस तरह की बात हो, कुछ लोगों के साथ में हो सकता है, ज़रूरी नहीं कि सभी के साथ हो, लेकिन ये बात ऐसी है जिसमें आप अभी कुछ कह रहे हैं और जब समय आएगा तो आप अपना डिसीजन चेंज कर देंगे। यानी कि आपने अभी कुछ कहा कि आप इससे गुस्सा हैं, आप बात नहीं करेंगे, आप इस इससे बिल्कुल रिश्ता ख़त्म कर देंगे, आप इसकी शक्ल नहीं देखना चाहते। कुछ समय बीतने के बाद या कुछ चीज़ें ऐसी हो जाने के बाद जब आपका गुस्सा ठंडा हो जाता है तो फिर आप नॉर्मल होकर बात करते हैं या आप लोगों को माफ़ कर देते हैं, और इस चीज़ से भी लोग बहुत ज़्यादा ट्रिगर होते हैं। तो जिनके साथ ये बात रेजोनेट हो ले लीजिएगा और जिनके साथ ना हो वो जाने दीजिएगा, क्योंकि यहाँ पे ये चीज़ कुछ लोगों के साथ ही है, लेकिन ये बहुत स्ट्रांगली मुझे नज़र आ रही है और इसको बोलते हुए मुझे बहुत हंसी आ रही है, क्योंकि जब इस तरह की चीज़ें होती हैं ट्रिगर होंगे ही होंगे, क्योंकि जब उनको लगता है कि आपका उससे रिश्ता खत्म हो गया, आप इतने गुस्से में बहुत कुछ बोल लिए, लेकिन कुछ समय बाद जब आपका गुस्सा शांत होता है या फिर आपको लगता है कि चल ठीक है, इसने गलती कर दी, इस, इसको माफ़ कर देना चाहिए या इसको एक मौका देना चाहिए, तो आप वो देने में विश्वास रखते हैं। हालांकि आपको बहुत सारे पेन झेलने पड़े हैं इस वजह से, या बहुत सारी ठोकरें भी खानी पड़ी हैं इस वजह से, लेकिन फिर भी आप किसी एक बंधन में बंध नहीं सकते, एक सोच में आप नहीं बन सकते। आप लगातार अपनी सोच को बदलते रहते हैं और किसी भी जगह आप फिक्स नहीं होते। ऐसा नहीं है कि आप भटके हुए हैं, ऐसा है कि आप, आपको लगता है कि लोग अच्छे हैं, सिचुएशन बदल सकती हैं, लोग बदल सकते हैं, उनको मौका देना चाहिए। आपकी सोच कुछ ना कुछ ऐसी है। यहाँ पर आप लगातार लाइफ में आगे बढ़ना चाहते हैं। यहाँ पे सोर्ड कार्ड की ही एनर्जीज हैं, या तो आपके लिए कोर्ट कार्ड है, या फिर आपके लिए सोर्ड के कार्ड है, या फिर मेजर अरकाना के कार्ड है। तो सभी बड़े कार्ड हैं और आपकी प्रैक्टिकल सोच की बात बताते हैं और आपके अंदर सब्र नहीं है, इस चीज को भी बताते हैं।
आप लाइफ में बहुत कुछ करना चाहते हैं, एक समय में आप शायद बहुत कुछ चीज़ों को हैंडल करने की क्षमता रखते हैं, इस चीज़ से भी लोग ट्रिगर होते हैं। आपका लक्ष्य बहुत ज़्यादा क्लियर है और एक ऊर्जा आपके अंदर बनी रहती है। आप में से कुछ लोगों के लिए ऐसा हो सकता है कि आप लोगों का साथ देना बहुत ज़्यादा पसंद करते हैं, या फिर आपको लगता है कि जब लोग आपके साथ जुड़ते हैं तो आप उन जैसे बन जाते हैं, यानी कि आपके ऊपर उनका असर आ जाता है, आप उन जैसा ही सोचना, उन जैसा ही देखना पसंद करते हैं और इस चीज़ से भी लोग ट्रिगर हो जाते हैं। कहीं ना कहीं उनको ये लगती है बात कि आप उनके जैसा बनने की कोशिश कर रहे हैं, लेकिन रियलिटी ये है आपकी कि आप लोगों के अंदर उन जैसा बन के ढल जाते हैं। आपको लगता है कि मुझे इस जैसा होना चाहिए ताकि इसको कंफर्टेबल महसूस हो। आप दूसरों को कंफर्टेबल महसूस कराने के लिए या फिर उसको आपके साथ में रह के बुरा ना लगे, आप उस जैसा ही ढलने की कोशिश करते हैं। अगर आप कहीं जाते भी हैं तो आप कोई टेंट्रम नहीं करते हैं, आप लोगों के साथ में बहुत ही प्यार से रहते हैं, बहुत ही आराम से रहते हैं और एडजस्टमेंट वाले हैं। यानी कि अगर आपको कम खाने को मिलेगा आप कम खाएंगे, आप शिकायतें नहीं करेंगे, शिकायतों के दौर में आप नहीं रहते। लेकिन हालांकि आपकी जो चॉइसेस हैं वो बहुत ही ज़्यादा एक्सट्रीम लेवल पे आप चूजी हैं। ये एनर्जी मुझे यहाँ बहुत ज़्यादा महसूस हो रही है। तो अगर आपके साथ रेजोनेट हो तो ले लीजिएगा, ना हो तो जाने दीजिएगा। लेकिन कम चीज़ों को चूज़ करने की वजह से लोग आपके प्रति ऐसी धारणा बना लेते हैं जहाँ पर वो आपको बहुत ज़्यादा एटीट्यूड वाला समझते हैं या उनको ये लगता है कि इसको यही चीज़ चाहिए। लेकिन रियलिटी ये है कि आप हर सिचुएशन के अंदर एडजस्ट करने की क्षमता रखते हैं और आप लोगों के साथ खुश रहना जानते हैं, अपनी सक्सेस को अकेले भी सेलिब्रेट करना जानते हैं, लेकिन आप अपने दोस्तों को, अपनी सिचुएशन को, अपने रिश्तों को नर्चर करना भी जानते हैं। आप किसी भी चीज़ से डिक्टेट नहीं हो सकते हैं, यानी कि आपको ये नहीं बताया जा सकता कि ऐसा ही करो, ऐसा ही करो। आपको अपनी नॉलेज है, आपको क्या करना है, आप अपनी इंट्यूशन के साथ चलते हैं, आगे अपने आइडियाज़ को समझते हैं। आपको कोई इन्फ्लुएंस नहीं कर सकता, आपको कोई गाइड नहीं कर सकता। आप सिर्फ सुनते हैं सबकी, लेकिन करते लास्ट में आप अपने मन की हैं। आप में से कुछ लोगों के कुछ दो रूप हो सकते हैं, यानी कि आप बाहर वालों के साथ में बहुत खुश रहते हैं, लेकिन अंदर जब आप होते हैं या आप अकेले होते हैं तो आप बहुत ही ज़्यादा धीर गंभीर होते हैं, लाइफ को लेके बहुत सीरियस होते हैं। और इस वजह से भी जो लोग आपको बहुत क्लोजली जानते हैं वो भी कई बार आपसे ट्रिगर हो जाते हैं कि ये आपका वो कौन सा रूप देख रहे हैं। लेकिन फिर भी जो लोग आपके बारे में सबसे ज़्यादा, मुझे यहाँ पे ना जो महसूस हो रहा है वो ट्रिगर तो होते ही हैं, लेकिन लोग आपको ट्रिगर होने के बावजूद भी अप्रिशिएट करते हैं, आपके पेशेंस को अप्रिशिएट करते हैं, आपके आइडियाज़ को अप्रिशिएट करते हैं, आपकी जो इनर नॉलेज है उसको यहाँ पे अप्रिशिएट करते हैं, आपके अंदर जो ऊर्जा है उसको अप्रिशिएट करते हैं। लेकिन ये अप्रिसिएशन ऐसा नहीं है जो कि आपके मुंह पे होता हो, ये अप्रिसिएशन ऐसा है कि आपसे लोग ट्रिगर होते हैं और फिर भी ये कहते हैं कि हाँ इसने ये काम चलो अच्छा किया, हाँ उसका आइडिया तो अच्छा था लेकिन वो इंसान ऐसा है। ये कुछ ऐसी एनर्जीज हैं जहाँ पर आपको अप्रिशिएट तो किया जाता है लेकिन ट्रिगर होने के बाद में, यानी कि वो आपको खुल के अप्रिशिएट नहीं कर पाते और करना नहीं चाहते क्योंकि इससे कहीं ना कहीं उनकी वर्थ कम हो जाएगी।
आपको कहाँ पे आगे बढ़ना है, किस तरह से सिचुएशंस में रिएक्ट करना है, कहाँ पे आपको अपनी गति को कम करना है, आप ये सब बातें जानते हैं। आपको ये पता है कि धीरे धीरे करके ही सही आप अपनी मंजिल तक पहुँच जाएंगे, आप एक एक कदम उठाते रहेंगे और आप आगे बढ़ते रहेंगे। यानी कि यहाँ पे जो कुछ भी है, यहाँ पर आपको एक इनर नॉलेज है, एक इनर गाइडेंस है आपकी, जो कि बहुत स्ट्रांग है। आप अपने कामों के लिए लोगों के ऊपर डिपेंड नहीं होते हैं और आप वेट नहीं करते हैं उनका कि जब लोग आएंगे आपकी मदद करेंगे तब जाकर आपके जीवन में कुछ ना कुछ होगा। आप यहाँ पर अपना भार खुद लेते हैं, अपने आप को बंधनों से मुक्त करते हैं और आपको जिस जगह, जिस सिचुएशन में जिस काम को करना है वो आप करते हैं। आपके पास नॉलेज बहुत है क्योंकि आप लगातार या तो नॉलेज लेते रहते हैं या फिर आप कुछ ना कुछ ऐसा ऐसा समझते रहते हैं, ऐसी चीज़ों में एक्ट करते रहते हैं जहाँ से आपको नॉलेज और विजडम दोनों मिलता है। आप उसको इम्प्लीमेंट भी करते हैं, यानी कि जो कुछ भी आपके पास में है आप उसका बैगेज अपने ऊपर नहीं लेते। अगर कोई आपके ऊपर कोई बैगेज डालने की कोशिश करे तो आप उसको उठा के साइड में रख देते हैं। और कुछ मामलों में मुझे ऐसा महसूस हो रहा है जैसे आप उसे जला देते हैं। आप कहते हैं कि मेरे लिए किसी काम का नहीं है और मुझको इस जो बैगेज है इसके नीचे तुम नहीं दबा सकते, और आप उस बैगेज से बाहर आ जाते हैं। ये मुझे ऐसा महसूस हो रहा है जैसे कि ये मुझे ऐसा महसूस हो रहा है जैसे आपको गिल्ट की फीलिंग देने की कोशिश की जाती है कि आप इस काम को नहीं कर पाते या आपने इतना काम नहीं किया, या कभी-कभी ऐसी गिल्ट की एनर्जीज आपके आसपास बहुत हो जाती हैं। तो वहाँ से आप खुद को नर्चर करते हैं, खुद को हील करते हैं, अपनी इनर जो नॉलेज है उसका यूज़ करते हैं और आप कहते हैं कि नहीं, मुझे ये नहीं चाहिए क्योंकि मुझे पता है मैं क्या कर रहा हूँ या मैं क्या कर रही हूँ। यानी कि आपको ये पता है एग्जैक्टली कि आप किस जगह, किस दिशा, किस सिचुएशन में हैं और आपको कहाँ जाना है, आपकी मंजिल क्लियर है, आप कंफ्यूज नहीं हैं, इसलिए भी लोग आपसे ट्रिगर होते हैं। तो ये चीज़ें लोगों की लाइफ में बहुत ही ज़्यादा ट्रिगरिंग है जो कि आपकी वजह से आती हैं। इसलिए आपको ये देखना चाहिए कि आप इन चीज़ों को करते रहें ताकि लोग बेशक ट्रिगर हों लेकिन आप जीवन में सही रास्ते पे रहें। देखिए लोगों का क्या है, लोग तो ट्रिगर होते रहते हैं। मैंने आपको कई बार बताया है अपनी वीडियोस के अंदर कि लोगों को अगर कार्ड्स ऐसे रखे हैं, ऐसे नहीं रखे हैं, इधर रखे हैं या उधर रखे हैं, उससे भी परेशानी होती है, तो उसमें हम कुछ नहीं कर सकते। लोग ट्रिगर होते रहते हैं, उसकी वजह से हम डिवाइन पे ट्रस्ट करना बंद नहीं कर सकते, उसकी वजह से हम अपनी जो उसकी वजह से हम अपनी इनर जो नॉलेज है उसको ख़त्म नहीं कर सकते, अपने वर्दी होने पे हम सवाल नहीं लगा सकते, खुद को खुद के ऊपर बिलीव करना हम बंद नहीं कर सकते। तो लोगों का क्या है, लोग तो कहते ही रहते हैं जो उनको कहना होता है। You will know in the morning. तो आपको ये इनर नॉलेज है जो मैं आपसे कह रही थी कि आपको पता है कि आपकी समस्याओं का समाधान हो जाएगा या आपकी जो सिचुएशन है वो क्लियर आपको हो जाएगी। आप एक क्रिएटिव पर्सन हो सकते हैं, हो सकता है क्रिएटिव फील्ड में कुछ ना कुछ करते हो, इस वजह से लोग आपकी क्रिएटिविटी की वजह से भी ट्रिगर हो जाते हो, या फिर आप थोड़ा कुछ हटकर करते हो, इस वजह से भी लोग आपसे ट्रिगर हो जाते हो। आपकी इंट्यूशन पावर बहुत स्ट्रांग है और आपका क्राउन चक्रा भी हाईली एक्टिव है। इंट्यूशन की एनर्जीज तीनों ही पाइल में रही हैं।
आपके पास में विजडम है, आपके पास में नॉलेज है, आपके पास में एक्सपीरियंसेस भी हैं, लेकिन अभी आप उनको कहीं ना कहीं आगे बढ़ा रहे हैं। आपको स्टूडेंट बनने में भी कोई दिक्कत नहीं होती। यहाँ पे जो एनर्जी मैं महसूस कर पा रही हूँ, यहाँ पे मास्टर का कार्ड है और इस कार्ड से मुझे स्टूडेंट की एनर्जीज आ रही हैं। तो आप कभी मास्टर होते हैं, कभी आप स्टूडेंट होते हैं, कभी आप किसी को कुछ सिखाते हैं, लेकिन साथ ही साथ कभी-कभी आप खुद भी कुछ सीखते हैं। तो आपको किसी से सीखने में बुराई नहीं लगती है। आप, आप उन लोगों में से हैं जो नई नई चीज़ों को सीखते रहते हैं या अपने क्राफ्ट को आप अच्छा बनाते रहते हैं या अपनी स्किल्स को आप निखारते रहते हैं, उनको बेहतर बनाने की कोशिश करते रहते हैं। आपका जो ये एफर्ट है ये डिवाइन देखता है, इसलिए वो आपका, आपको सपोर्ट करता है, आपको गाइड करता है, आपको इंट्यूशंस देता है और आपके अंदर एक पेशेंस भी रखता है। आपको क्या करना है, क्या नहीं करना, कब करना है, ये आपको पता है। और कुछ मामलों में मैं ऐसा महसूस कर पा रही हूँ कि आप में से कुछ लोगों की एनर्जीज ऐसी हैं जहाँ पर लाइफ ने आपको बहुत सारी ट्रिगरिंग एनर्जी ऑलरेडी दी है, यानी कि आप बहुत ट्रिगर हुए हैं लाइफ में। जब रिश्तों में आपको वैसी एनर्जीज नहीं मिली, जब रिश्तों में आपको रिस्पेक्ट नहीं मिली, जब आप जिन लोगों से जो एक्सपेक्टेशन कर रहे थे वो आपकी पूरी नहीं हुई, तो आपने ऑलरेडी फेस किया है यहाँ पे। और स्पेसिफिकली जो एनर्जी मैं यहाँ पे महसूस कर पा रही हूँ बहुत ही ज़्यादा ना वर्बल अटैक्स की हैं, या ना यानी कि एक जैसे होती है ना कि बहस हम करते हैं, एक दूसरे के साथ लड़ाई करते हैं, तू तू मैं मैं करते हैं, ये सारी चीज़ आपके अंदर से जा चुकी है। यानी कि लोगों ने आपके साथ तू तू मैं मैं वाली एनर्जीज बहुत ज़्यादा क्रिएट करने की कोशिश की है पास्ट में, या फिर आपको वो देने की कोशिश की है, पर आपको ये पता था या पता है कि आपको वो नहीं चाहिए। इस वजह से भी आप उस सारी सिचुएशन से बाहर निकलकर अपने आप को हील करते रहे हैं, अपने आप को नर्चर करते रहे हैं और उस जगह से आप आगे बढ़ते रहे हैं। आपको ये पता है कि आपको खुद के डार्क साइड और खुद की लाइट साइड को कैसे बैलेंस करना है, यानी कि खुद की नेगेटिविटी और खुद की पॉजिटिविटी को कैसे बैलेंस करना है, कैसे उसको अपने काम में लाना है, कैसे आपको अपनी कमियों पे काम करके खुद को बेहतर बनाना है। इस चीज़ से भी लोग ट्रिगर होते हैं क्योंकि आप हमेशा शायद एक कदम आगे बढ़कर अपनी गलतियों को सुधारते हैं। आप उन लोगों में से हैं जो अपनी गलतियों को सुधार कर उसमें कुछ ना कुछ इम्प्रूवमेंट करते हैं और फिर उससे आप सीखते हैं और आगे बढ़ते हैं। आपकी लाइफ में बेशक आपका स्लो फेस है या फिर आपकी रफ्तार थोड़ी सी धीमी हो सकती है, लेकिन लाइफ में आप जो कुछ भी कर रहे हैं या करेंगे उसमें बहुत सारी सक्सेस मुझे यहाँ पे नज़र आ रही है। लेकिन जो कुछ भी है आपके अंदर बहुत ज़्यादा क्रिएटिविटी है जो कि आपकी लाइफ में आपको नर्चर करने में भी मदद करती है, आपकी ग्रोथ करने में भी मदद करती है और आपको आगे बढ़ाने में भी मदद कर रही है। आप, आप एक पल में बहुत ही ज़्यादा मॉडर्न हो सकते हैं, एक पल में आप बहुत ज़्यादा ट्रेडिशनल हो सकते हैं, यानी कि कभी आप ट्रेडिशनल हैं, कभी आप मॉडर्न हैं, और जहाँ पर जिस तरह की एनर्जीज चाहिए वैसे आप खुद को ढालने की क्षमता रखते हैं। अगेन जैसे कि मैंने कहा कि मुझे यहाँ पर आपके दो रूप महसूस हो रहे हैं, तो अगर ऐसा हो तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा, क्योंकि यहाँ पे कुछ एनर्जीज ऐसी ही हैं जो आपके दो तरफ बटने की बात करती हैं, जो मैं यहाँ महसूस कर पा रही हूँ। और ये एनर्जीज क्लियरली इस बात को इंडिकेट कर रही हैं कि आपने एक रूप अपना दुनिया के लिए रख रखा है, एक रूप आपका अपने लिए है।
या अपनी लाइफ के लिए है या अपनी सिचुएशन के लिए, तो जो रूप आपने लोगों के लिए रख रखा है ना, या फिर आप उनको दिखाते हैं जो रूप, उससे लोग बहुत ट्रिगर हैं। <laughs> तो यहाँ पर कुछ एनर्जीज ऐसी हैं कि उनको आपकी लाइफ बहुत परफेक्ट लगती है और वो आपकी लाइफ में डेफिनेटली यहाँ पर कुछ ना कुछ आपसे प्रेरणा भी लेते हैं। ऐसी बात नहीं है कि लोग सिर्फ आपसे ट्रिगर होते हैं, आपसे प्रेरणा भी लेते हैं, लेकिन स्पेसिफिकली वो आप पे क्वेश्चन मार्क बहुत लगाते हैं कि ये चीज़ कैसी है, वो चीज़ कैसी है। लेकिन लोग आपके बारे में जो एक चीज़ समझ नहीं पाते या फिर उनको ये समझ नहीं आती है कि जो कुछ भी आपकी लाइफ में चल रहा है उसमें आप आगे कैसे बढ़ रहे हैं, ये चीज़ भी उनको ट्रिगर करती है। इनकी हो सकता है कई बार आप बीमार हों, हो सकता है कई बार आप किसी सिचुएशन को समझ ना पा रहे हों, हो सकता है किसी चीज़ में कभी आप, कभी आप बहुत थके हुए हों, लेकिन फिर भी आपके अंदर कहाँ से उत्साह एनर्जी आ जाती है, कहाँ से आपको वो ऊर्जा मिल जाती है कि आप कुछ कर सकते हैं। यानी कि यहाँ पर आपको बांधने की कोशिश बहुत की जाती है। हो सकता है पास्ट में आपके ऊपर स्पेल वर्क बहुत हुआ हो या फिर आपके ऊपर ब्लैक मैजिक जैसा काम भी हुआ हो और उससे भी आपको बांधने की कोशिश की हो, लेकिन डेफिनेटली आपने उससे भी बाहर निकलकर अपनी लाइफ में चेंजेस किए हैं और अपनी लाइफ को बेहतर बनाया है। यहाँ पे जो कुछ भी है आपने बहुत सारा पेशेंस रखा है अपनी लाइफ में। क्रिस्टल का यहाँ पर मैसेज है, तो आपने क्रिस्टल्स का यूज़ किया होगा या क्रिस्टल की एनर्जीज का यूज़ किया होगा, यानी कि एलिमेंटल एनर्जीज भी आपको स्ट्रॉन्ग करती हैं यहाँ पर, और ये क्रिस्टल्स बहुत ज़्यादा हेल्पफुल रहेंगे अगर अपनी सिचुएशन में आप उनको यूज़ करना चाहेंगे तो। रोज़ क्वार्ट्ज क्रिस्टल हो सकता है आपके लिए, अमेथिस्ट हो सकता है आपके लिए, क्लियर क्वार्ट्ज क्रिस्टल हो सकता है आपके लिए, या फिर अदर कोई भी जो आपको लगता हो कि आपको हेल्प कर सकता है। लेकिन यहाँ पे जो इन जो ये क्रिस्टल्स हैं इन्हीं की एनर्जीज ज़्यादा हैं और आपके लिए टर्कवाइज क्रिस्टल भी हो सकता है। तो देखते हैं यहाँ पे अदर मैसेज क्या आता है आपके लिए, या फिर हो सकता है कि आपने इसका यूज़ बहुत किया हो। गॉड बॉक्स का मैसेज है यहाँ पे, तो आप अपनी चिंताओं को ईश्वर को सौंपते हैं और आपको पता है या आपको पता रहता है कि आपको सॉल्यूशन मिल जाएगा। आप ईश्वर को डेडिकेटेड हैं इसलिए आपको सॉल्यूशन मिलते रहते हैं। कुछ मामलों में ये ऐसा है कि आपको ये पता है कि आपको मदद मिलती है, यानी कि आपको डिवाइन से मदद मिलती है, आपको आगे बढ़ने की प्रेरणा मिलती है और ईश्वर को अपनी चिंताएं सौंप कर आप आगे बढ़ जाते हैं। जैसे कि आपके लिए यहाँ पे एक कार्ड है ना, you will know in the morning, ये ऐसा ही है कि आपने अपनी चिंता ईश्वर को दी और आपको पता है कि अब उसका समाधान आपको मिल जाएगा। यानी कि यहाँ पे ट्रस्ट बहुत है और इस ट्रस्ट की वजह से भी लोग बहुत ज़्यादा ट्रिगर होते हैं। आप जितना ज़्यादा डेडिकेट होकर दिखाते हैं उतना ही ज़्यादा लोग ट्रिगर हो जाते हैं और उनको ये लगता है कि इसको सॉल्यूशन कैसे मिल जाता है। यहाँ पे कुछ एनर्जीज ऐसी भी हैं। हील अवे एडिक्शंस आपके लिए आपकी सिचुएशन में ये कार्ड इस बात को बताता है कि आप अपनी सिचुएशन में जो भी चीज़ें आपको कमियां देती हैं, एडिक्शन देती हैं या आपके लिए बुरी साबित हो सकती हैं, आप उनको हील करना जानते हैं। आपको कैसे अपनी लाइफ में चीज़ों को ख़त्म करना है, जो चीज़ें आपके लिए फ़ायदेमंद नहीं है आप उनको जानते हैं। इस चीज़ से भी लोग ट्रिगर होते हैं। एक्चुअली जो मैं यहाँ समझ पा रही हूँ ना कि लोग चाहते हैं कि आप ऐसी सिचुएशन में या ऐसे बंधनों में बंधे रहें जहाँ से आप आगे ना निकल पाएँ। बहुत सारे लोग आपका भला भी चाहते हैं लेकिन उनकी संख्या थोड़ी कम है। आपकी लाइफ में लोग आपके बारे में बहुत ज़्यादा उत्सुक रहते हैं, जानना चाहते हैं। तो ये एनर्जीज कुछ ना कुछ ऐसी ही हैं जो कहती हैं कि आपका लक्ष्य बहुत ज़्यादा क्लियर है और उसको उस तक पहुंचने के लिए आपके अंदर ऊर्जा बहुत है। तो आप लोगों की तरफ फोकस नहीं करते हैं, अपने लक्ष्य की तरफ फोकस करते हैं। इस चीज़ से भी लोग इरिटेट होते हैं या ट्रिगर होते हैं। और अगर कोई चीज़ आपको स्लो डाउन कर देती है या फिर आप एकदम से किसी चीज़ को नहीं कर पाते, तो उस समय के अंदर आप कोई ना कोई नया आइडिया निकालते हैं या आपका दिमाग लगातार चलता रहता है कि अपनी सिचुएशन को बेहतर बनाने के लिए आप और क्या कर सकते हैं। लगातार अपनी सिचुएशन को बेहतर बनाने के लिए कोई ना कोई प्रयास करते रहते हैं। आपके पास में वो इनर नॉलेज है जिससे कि आप अपनी सिचुएशन को बेहतर बना सकते हैं, या फिर आपको वो गाइडेंस, इंट्यूशन मिल जाती है क्योंकि आप डेडिकेटेड हैं यहाँ पे और आप पेशेंस भी रखते हैं। यहाँ पर आपके लिए कार्ड है स्लोइंग डाउन का और यहाँ पर कार्ड है टेम्परेंस का, पेशेंस का। आपकी सिचुएशन में आपने पेशेंस रखना बहुत सीखा है जो कि शायद आप पहले नहीं जानते थे, और इस चीज़ से भी लोग ट्रिगर हो जाते हैं कि आप इतना धैर्य कैसे रख लेते हैं, आप भड़कते क्यों नहीं हैं। यहाँ पे कुछ एनर्जीज मुझे ऐसी भी महसूस हो रही हैं। आपने शायद अपनी लाइफ में कुछ ऐसी एनर्जीज को चूज़ किया है जहाँ पे ड्रामा पूरी तरह से आपने खत्म कर दिया है और अपने आप को बहुत ही लाइट एनर्जी में आप ले गए हैं। तो बहुत ही सुंदर रीडिंग रही है आपकी। आपको कैसी लगी कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। वीडियो पसंद आया हो तो लाइक जरूर कीजिएगा। आपका इस समय बहुत बहुत शुभ हो। Thank you so very much. God bless you all.